Hello friends, study notes education में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग जिला कबीरधाम में विभिन्न भर्तियां निकाली गई है, इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन चालू कर लीजिए ताकि आपको सभी प्रकार की वैकेंसी की जानकारी समय पर प्राप्त हो जाए। कबीरधाम जिले में स्वास्थ्य विभाग की भर्तियां निकाली गई है। इसे आप मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला कबीरधाम छत्तीसगढ़ के पते पर 24/9/2021 शाम 5 बजे तक रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आप आवेदन कर सकते हैं। अब हम पदों का विवरण देख लेते हैं, जिसमें पहला पद है फिजियोथेरेपिस्ट का एक पद निकाले गए हैं, जिसमें शैक्षणिक योग्यता बैचलर डिग्री ऑफ फिजियोथेरेपी के लिए दिया गया है। फिजियोलॉजिस्ट क्लिनिकल के लिए एक पद निकाले गए हैं, जिसमें एम फिल क्लिनिकल मांगा गया है। इसमें निम्नलिखित योग्यता दी हुई है। इसमें आपको दो वर्ष का अनुभव भी मांगा गया है। इसके अतिरिक्त शैक्षणिक योग्यता डिप्लोमा इन कम्युनिटी हेल्थ के प्राथमिकता दी जाएगी। इसके बाद N P P C D के लिए भी एक पद निकाले गए हैं। इसमें नर्सिंग ऑफिसर के लिए भी उनतीस पद निकाले गए हैं। इसमें नर्सिंग ऑफिसर के लिए बहुत ज़्यादा पद हैं, जिसमें न्यूनतम योग्यता बीएससी नर्सिंग और जीएनएम कोर्स पास होने चाहिए और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसलिंग में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। उसके बाद स्टाफ नर्स के लिए एक पद निकाले गए हैं। एएनएम के लिए चार पद निकाले गए हैं। एएनएम आरबीएसके के लिए दो पद निकाले गए हैं। L T R B S K के लिए दो पद निकाले गए हैं। ओटी टेक्नीशियन के लिए एक पद, प्रोग्रामिंग एसोसिएट के लिए एक पद, ब्लॉक मैनेजर अकाउंट के लिए एक पद निकाले गए हैं। इसमें आपको क्वालिफिकेशन इस प्रकार आप इसे देख सकते हैं। इसके बाद आठवीं, दसवीं, बारहवीं पास के स्टूडेंट के लिए भी पद निकाले गए हैं, जैसे जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट के लिए एक पद, एक एक पद निकाले गए हैं। इसमें क्लीनर के लिए एक पद, हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए आठ पद, सिक्योरिटी गार्ड के लिए चार पद, इसमें फार्मासिस्ट के लिए एक पद निकाले गए हैं। इसमें टोटल सिक्सटी पद निकाले गए हैं। इन सभी का क्वालिफिकेशन आप देख लें। जो भी छात्र इसका क्वालिफिकेशन रखते हैं वो आवेदन जरूर करें। अब हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट निर्देश देख लेते हैं, जिसमें आवेदन के साथ आपको छायाप्रति सौ प्रमाणित लगाना है। इसके बाद आपको आवेदन एक से अधिक पदों हेतु आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इसे पृथक पृथक आवेदन आपको भरने होंगे। इस भर्ती के लिए न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम 70 वर्ष दिए हुए हैं। इसमें आयु का छूट आपको इस प्रकार दिया है, आप इसे देख सकते हैं। इसकी चयन प्रक्रिया शैक्षणिक योग्यता, अनुभव, लिखित, कंप्यूटर बेस्ड या कौशल परीक्षा या साक्षात्कार के प्राप्तांकों के अनुसार लिया जाएगा।
इसमें अभ्यर्थी को लिखित या साक्षात्कार के लिए इस प्रकार से संख्या में अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा। इसमें आपको अनुभव का अंक भी देख सकते हैं, जिसमें पाँच वर्ष के लिए दिया हुआ है, इसमें दस पंद्रह अंक दिए जाएंगे। चयनित होने के बाद आपको इसमें मूल प्रति एवं एक सेट छाया प्रति विद्यार्थी को साथ ले जाना आवश्यक है। इसमें दसवीं बारहवीं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता का दिया हुआ है। उसके बाद अनुभव प्रमाण पत्र भी आपको ले जाने होंगे। प्रत्येक पोस्ट के लिए आवेदन पत्र के साथ आपको आवेदन शुल्क भी भरना है, जिसे आप डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी कवर्धा के नाम से डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना आवश्यक होगा। आवेदन शुल्क का विवरण हम देख लेते हैं, जिसमें विकलांग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला, अन्य पिछड़ा वर्ग और अनारक्षित के लिए अलग-अलग दिए हैं। इसमें आवेदन शुल्क के लिए दो कंडीशन दिए हैं। एक पहला कंडीशन है पच्चीस हज़ार या पच्चीस हज़ार से कम पदों के लिए आपको महिला के लिए सौ रुपये, अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के लिए सौ रुपये देने होंगे, अन्य पिछड़ा वर्ग को दो सौ रुपये देने होंगे, अनारक्षित के लिए तीन सौ देने होंगे। इस प्रकार पच्चीस हज़ार से अधिक आय वाले पदों के लिए सौ रुपये आपके बढ़ जाएंगे। इस प्रकार से आपको डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से आवेदन पत्र के साथ इसे संलग्न करना आवश्यक होगा। अब हम इस आवेदन का प्रारूप देख लेते हैं। यह लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आप विज्ञापन पद का नाम लिखेंगे, उसके बाद अपनी बेसिक जानकारी भर देंगे, उसके बाद आपकी आवेदन शुल्क इसे आप बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से भर देना है। उसके बाद आपको शैक्षणिक योग्यता का फॉर्म भर देना है, उसके बाद आपको अनुभव भर देना है, उसके बाद आपको सौ प्रमाणित प्रमाण पत्र इन सभी को आपको लगाना है इस आवेदन के साथ। उसके बाद सिग्नेचर कर कर घोषणा पत्र कंप्लीट हो जाएगा। इस प्रकार इसे मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला कबीरधाम के पते पर आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है। इस वीडियो में इतना ही। यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।